नमस्कार दोस्तों, श्वगत है आप लोगों का हमारे आचार जागिंद्रमिस्रा चैनल पर मंगलवार की रात, पांच काली मिर्च, जलादे यहां मिलेगी सभी संक्टों और कष्टों समुक्ती, छपड़ फार के पैसा आएगा घर में, दुरभाग होगा दूर, शोभाग की प्राप्ती होगी दोस्तों काली मिर्च का प्रियोग जीवन की हर मुश्किलों से बाहर निकालता है, खास करके सत्रू बिरोधियों को शांत कर देता है, कभी कभी तो इतना ज़्यादा वो परेशान करते हैं, कि आप हार जाते हैं, अब ऐसे में क्या करें, कि सब कुछ बेहतर हो जाए, सब क पुछ यनि की अच्छा हो जाए, तो दोस्तों आज हम काली मिर्च की बात करेंगे, देखें, काली मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत शारे प्रियोग किये जाते हैं, तोटके किये जाते हैं, बहुत शिंपल से चीज है, आपके किचन में होगी, और अगर भो पर सनिदे की शारे साती धहया परिशान जादा करें, तब आपको मंगलवार की दिन क्या करना है, लाल कपड़ी में थोड़ा सा काली मिर्च रख लें और थोड़ी से सिक्के रख लें, और लाल धागे के सहरे बान कर किशी को दान कर दें, या फिर पीपल के नीचे रख द कि बहुत सारी परिशानियों से बाहर निकलाएंगे, कई बार क्या होता है कि आप दिन वदिन उलशते चले जाते हैं, किसी न किसी चीज में, कभी बीमारियों में परिशान रहते हैं, कभी धन की समश्या, कभी रुपए पैसी की समश्या, कभी पारिवारिक टेंसन, बहु उनको आपो अपने शर से साथ बार उल्टे बार लें, अपने घर में ही ये काम कर लें, अब इसको किसी चीज में रखकर कागजे, वगरे में आप किसी भी ऐसे इस्थान पर ले जाकर खड़े हो जाएए, जहां चवराहा हो, आपकी आसपास तो वहां चले जाए, अगर आप में हो या फिर उत्तर देशा में हो, वहीं पर खड़े हो कर, एक करके चार काली मिर्च, चारो दुशाओं में फेंक दें, जो पांचमा बच गया है काली मिर्च, इसको आपको आसमान की तरफ फेंक देना है, और वापस आजाए, पीछे मुर कर मत देखे, आकाश्मिक धनल की योग बनेंगे, जीवन के बहुत सारी परेशानियों से आप बाहर निकलाएंगे, आज हम आपको सत्र मुक्ति के लिए एक छोटा सा उपाय बताएंगे, बहुत शिंपल सा है, देखे काली मिर्च आपको लेने हैं साथ, याद रखेगा, साथ काली मिर्च अगर सत्रु ज्यादा परेशान करें, अपनी हो या फिर पराय हो, कोई भी हो, सत्रु सत्रु है, एक है हजार है, सब का नाम लीजेगा, तो आपको साथ काली मिर्च लेना है, अब आप चाहें तो एक जारा भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अब इसको आप किसी भी भारी वर्ष से दबा कर उसको हलका सा दबा कर दरदरा कर लें, पीछ लें, अब इसको क्या करें, हनमान जी का जो शिंदूर होता है, हनमान जी का जहां पर मंदिर है, तो दाहिने पैर का शिंदूर लेकर आएं, और इसमें आपको लगा देना है, और लगा करके फिर आप ले जाकर मंग मंगलवार के दिन अब यहाँ पर आपको हन्मान जी बजरंग बली के उपर अर्पित कर देना है चरहा देना है और सत्रों से मुक्ती दिलाने की प्राथना भी करना है आपको भगवान बजरंग बली से यकीन मानिये सत्रों शांत हो जाएंगे आपको तीन मंगलवार आपको करना है यकीन मानिए बहुत शिंपल सा उपाय है आपको लाभ मिलेगा आपको शिंदोर आसाने से मिल जाएगा भगवान बजरंग बली के कहीं पर भी आसपास मंदिर है वहां से लेकर आए उनके दाहने परकर शिंदोर इसमें लगा करके आपको जाकर चरहा देना है मंदिर पर अगर आपके घर में मंदिर है तो घर पर ही ये काम कर सकते हैं और फिर आपको प्राथना भी करना है दोस्तों ये प्राथना कभी भी आपकी अश्विकार नहीं होती है श्विकार कर लेते हैं भगवान बजरंग बली अब कई बार क्या होता चुकि बहुत शिंपल है अब होता क्या है कि आपके पास जिसे कि शिंदूर ना मिले तो आपको डारेक्ट हनवान जी के मंदर पे ले जाकर भी आप चढ़ा सकते हैं इतना काम करें तो नाकरात्म कुर जाएं अगर आपके घर में बढ़ गई है घर मे आपको लगता है जिसे लक्ष हीन हो गए हैं चाह कर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं तब एक सिंपल सा काम कीजिए आपको चाहिए होगा एक कागज और अगर आपके पास भोज पत्र है तो और भी अच्छा है अब इस भोज पत्र या फिर कागज पर सफेद कागज ले ल अब इस कागज को जैसे मर्जी वैसे जला दें ये प्रयोग आपको सत्रों को अपने जीवन में हमेशा हमेशा कले दोर कर देगा ये प्रयोग आपको मंगलवार की दिन करना है मंगलवार की रात रिको करें तो ज्यादा अच्छा है आपके जीवन से हमेशा हमेशा कले सत् तो सत्रों से मुक्ति पाने के लिए ये प्रयोग बहुती चमतकारिक और अध्बूद है इसका प्रभाव बहुती ज्यादा होता है कई बार क्या होता है कि ऐसे लोग सत्रों होते जिनको न तो आप छोड़ सकते हैं और ना ही पकड़ कर रख सकते हैं आप फश चुके हैं यह सहरे बांद कर इसका माला बना ले माला बना ले और ले जाकर बजरंग बली को अर्पित कर दें सभी मौनाव कामनाओं के पूर्ती होगी शत्र गुरोधी भी शांत हो जाएंगे यकीन मानिया बहुती लावकारी रहेगा यह उपाए दोस्तों आप क्या करते हैं कि रोजान जलाते हैं तो इसमें पांच काली मिर्च डाल दें आपके ब्यापार भी चलेगा घर से नाकरात्म कुर्जा भी दूर हो जाएगी और कोई ब्यापार में असफलता नहीं मिलेगी कोई ने कोई डील आपकी होती रहेगी और नौकरी लगेगी बिवा शंबंधी जो बच्च बन जाएगा तो इस प्रकार से ये उपाय करें बहुत इलाबकारी है एक छोटा से उपाय और करें अगर आपके घर में किशी तरह की नकरात्म कुर्जा एक किशी ने तंत्रमंत्र के टोने टोटके करा रखे हैं तो आपको क्या करना है कि काली मिर्च के दाने ले ले लेने हैं जितने मर्जी हों 5, 7, 11, 20 और फिर आप अपने सर से 3 बार उल्टी बार के और अपनी मनोकामना बोलते हैं अपने घर के वाएं तरफ दरवाजे के बाएं तरफ फेक दें ये फिर किसी तिराही पर ले जाकर फेक दें बहुत ही लावकारी है और बहुत ही चमतकारी होग दन प्राप्ति के एक अच्छु कुपाया और बताता हूँ दोस्तों एक लाल कपड़ा लीजेगा और एक मुठी आप काली मिर्च इसमें रख दीजेगा इस लाल कपड़े में और हन्मान जी के मंदरी में ले जाकर हन्मान जी को आप मंगलवार की साम को आपको चढ़ा द खान पर रख दे जहां रुपया पैसा रखते हैं दोस्तों आपके घर में कभी भी गरीबी नहीं आएगी नियोधनता दरदता नहीं आएगी धन हमेशा बना रहेगा तो इस प्रकार से यह उपाय करें बहुत ही लाबकारी है दोस्तों वीडियो कैसी लगे कमेंट में को सब्सक्राइब करेंगा जय बजरन दली